सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाना है, तो आइए बना लेते हैं। देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है, स्केल पर पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या लेना है, ठीक है। जैसे ए हो गया पाँच सेंटीमीटर, ओके। इसके बाद एक वृत्त बनाना है, तो यहाँ पे वृत्त बनाएंगे इस तरीके से। ये हो गया वृत्त, ठीक है। इसके बाद कोई एक व्यास लेंगे, ठीक है। आप चाहें तो ऐसे भी ले सकते हैं, ऐसे भी ले सकते हैं, ऐसे भी ले सकते हैं, कैसे भी एक व्यास ले सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस तरीके से एक व्यास लेंगे, ठीक है, एक केंद्र हो जाएगा, ठीक है। इसको मान लेते हैं ओ। इसके बाद क्या करना है, इस केंद्र पर साठ डिग्री का कोण बनाना है, ठीक है। कैसे बनाएंगे, देखिए ये हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। पहला कट लगाएंगे, ये हो जाएगा साठ डिग्री, ओके। इसके बाद इसको मिला देते हैं, देखिए इस तरीके से, ओके। ये हो जाएगा साठ डिग्री, ठीक है। और चूंकि ये सरल रेखा है, ठीक है, तो एक सरल रेखा पर 180 डिग्री का कोण बनता है, तो ये साठ डिग्री हो जाएगा, तो इधर क्या हो जाएगा, इधर हो जाएगा 120 डिग्री, ठीक है। और इसका त्रिज्या कितना था, पाँच सेंटीमीटर, तो लिख देते हैं पाँच सेंटीमीटर, ओके, यहाँ से यहाँ तक। इसके बाद इस पर लंब डालना है, ठीक है। तो लंब डालने के लिए क्या करते हैं कि नब्बे डिग्री का कोण बनाते हैं, ठीक है। थोड़ा छोटा कर लेते हैं इस तरीके से। इसके बाद पहला कट लगाएंगे, ठीक है, फिर दूसरा कट लगाएंगे और इस दोनों कट से ऐसे चाप खींचेंगे, ठीक है, और इससे इसको मिला देंगे, ठीक है। थोड़ा सा लंबा कर देते हैं यहाँ से इस तरीके से, ओके। चलिए इस व्यास का नाम दे देते हैं ए और नीचे दे देते हैं बी, ठीक है। इसके बाद इस पर से भी हमें क्या करना है, एक लंब डालना है, तो इसके लिए यहाँ भी नब्बे डिग्री का कोण बनाएंगे ऐसे। सॉरी ये थोड़ा सा बड़ा हो गया, ठीक है, थोड़ा सा इसको छोटा कर लेते हैं और इस तरीके से करेंगे, ओके। इसके बाद यहाँ से चाप खींचेंगे दो, ठीक, और इस दोनों चाप से यहाँ काटेंगे, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, इससे इसको मिला देना है, ठीक है।
चलिए इसका नाम दे देते हैं, ठीक है, ए बी, तो ए हो जाएगा मान लीजिए सी, ठीक है, और ए स्पर्श रेखाएं हो जाएगा डी, और इसको मान लेते हैं ई, ठीक है, और ए जो बिंदु है इसको मान लेते हैं पी, जहाँ दोनों स्पर्श रेखा क्या हो रहा है, कट रहा है, ठीक है। इस प्रकार क्या होता है, देखिए ये स्पर्श रेखाएं हैं, ठीक है, और स्पर्श रेखा पर त्रिज्या लंब है, तो ए हो जाएगा नब्बे डिग्री का कोण, ठीक है, और यहाँ भी ए हो जाएगा नब्बे डिग्री का। इस प्रकार हमारा रचना बनकर तैयार हो जाता है। अब हमें लिखना है रचना के चरण, ठीक है, और औचित्य, ठीक है। तो आइए लिख लेते हैं। देखिए सबसे पहले हमने क्या किया, पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाया, तो लिखेंगे रचना के चरण। नंबर एक, पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाया, एक वृत्त बनाया, ओके। इसके बाद इस वृत्त पर ए ओ बी एक व्यास खींचा, ठीक है, तो लिखेंगे नंबर दो, ए ओ बी एक व्यास खींचा। इसके बाद ओ पर साठ डिग्री का कोण बनाया, ठीक है, तो लिखेंगे नंबर तीन, ओ पर साठ डिग्री का कोण बनाया, कोण बनाया, ठीक है, जहां देखिए ए ओ सी कोण ए ओ सी बराबर कितना है, 120 डिग्री है, ठीक है, 120 डिग्री है। इसके बाद हमने क्या किया, ए पर ई ए लंब डाला, ठीक है, तो नंबर चार, ए पर ई ए लंब डाला। नंबर पाँच, देखिए सी पर डी सी लंब डाला, ठीक है, लिखेंगे सी पर डी सी लंब डाला, लंब डाला, और ये दोनों लंब पी बिंदु पे प्रतिच्छेद कर रहा है, ठीक है, तो लिखेंगे नंबर छः, दोनों लंब पी बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है, ठीक है, अतः दोनों पी ए, पी से ए और पी से सी, ठीक है, पी ए और पी सी स्पर्श रेखाएं हैं, स्पर्श रेखाएं हैं जो 60 डिग्री के कोण पर झुकी है।
ठीक है, चलिए अब हमें लिखना है औचित्य। ठीक है, तो औचित्य के लिए आपको कुछ समझना पड़ेगा। देखिए पहले इसको साठ डिग्री कर देते हैं। ठीक है, अब देखिए ये चतुर्भुज है और चतुर्भुज के चारों कोनों का योग 360 डिग्री होता है। ठीक है, अब चतुर्भुज कैसे देखिए, एक भुजा ए है, एक दो तीन और चार। ठीक है, और चतुर्भुज के चारों कोनों का योग क्या होता है, 360 डिग्री होता है। ठीक है, तो आइए देख लेते हैं इसको। कोण P plus कोण A plus कोण O, ठीक है, तो लिखेंगे O plus कोण C बराबर क्या हो जाएगा, 360 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, तो कोण P plus कोण A कितना डिग्री है, 90 डिग्री, प्लस कोण O ये कितना डिग्री है, 120 डिग्री, प्लस कोण C कितना डिग्री है, 90 डिग्री। तो लिखेंगे 90 डिग्री, ठीक है, बराबर 360 डिग्री। ठीक है, कोण P plus इस तीनों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, 300 डिग्री। ठीक है, तो लिखेंगे 300 डिग्री, ठीक है, बराबर 360 डिग्री। कोण P बराबर क्या हो जाएगा, 360 डिग्री माइनस 300 डिग्री। ठीक है, यानी कि क्या आया, 60 डिग्री आया। ओके, तो ये जो कोण P है ये क्या है, 60 डिग्री कोण पे झुका हुआ है। ठीक है, तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो अनलॉक स्टडी के प्लेलिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।